जी देखिए फ्रेंड इतना बुनने के बाद अब हम बाजू लग बुणेंगे फ्रेंट और बैक का लग बुणेंगे तो हम इसको ऐसे इकठा करेंगे अगर आपके पास सर्कूलर स्लाई नहीं है तो आप इसमें ठ्रेड डाल के भी बच्चे का देख सकते हैं जैसे हमने यह बना लिया है इदर का बाग है जैसे हमने यह जाली बनाई है तो हमने कितनी जाली बनाई है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंद्रा, सोला, स्तारा हमने सेवन टीन जाली बना ली है अब हमने क्या करना है अब शोल्डर बुणना है अलाग से उल्टे-उल्टी स्लाई का तो पहले हम जो हम भून रहे हैं जहां से राइट साइड में है और बटर होल भी है बटर होल हमने दो, चार, छे, आठ, दस, ग्यारा 11 लाइने बनाई, 22 लाइन, 11 लाइनी उल्टे उल्टे दिखी, फिर हमने बटन होल बना दिया, 12 लाइन में, इसके बाद हम फिर 2, 4, 5, 11 लाइने बनाएंगे, फिर बटन होल बनाएंगे, तो इससे पहले हम यह बना रहे हैं, शोल्डर का, बज्जू बुनेंगे बच्चे की बेबी की, तो जैसे हम बुनते आ रहे हैं, वो ही बुनेंगे, ऐसे, इसको slip करेंगे, और इसको बुनेंगे, पहले हम इतना portion बुन ले, फिर दखाते हैं आपको, जह देखिए फ्रेंड, अब हम जाली नहीं डालेंगे, जहां हम जाली डाल रहे थे, जहां स्तारा जाली डाल है 17, तो जहां तक हम बुन लेंगे, इस फंदे तक, अब हम बाज्यू का portion ही बुनेंगे, कैसे, जहां तक तो हम बुनते आगे, क्योंकि हमारा thread लगा हुआ था, अब हम thread आगे करेंगे, और उल्टा उल्टा बुनेंगे, तो जितने बाज्यू के फंदे हैं, उनको उल्ट बुन लेंगे, ऐसे, उल्टा उल्टा हमने बुनते जाना है, बाज्यू तक, जह देखिए फ्रेंड हमारे 45 फंदे हैं, तो हमने उल्टे उल्टे बाज्यू के बुन लिए हैं, अब आपने, हमने एक बात आपको बताई नहीं, जब हमने ये 1, 2, 3, 4, 5 जाली बनाई, उसक स्लाई हमने उल्टी उल्टी बनाई, दोन्हों तरफ से उल्टी, और ऐसी लाइन आई, ये 2 जालیاں बनती हैं वाइट से, उसके बाद हमने फिर, एक, दो, ती, चार जाली पींक की बनाई, 8 स्लाई, फिर हमने जहां 4 स्लाई, मतलब 2 जाली और 4 स्लाई वाइट की बनाई, एक, दो, तीन, चार, फिर उसके बाद हमने बंद कर दिया, तो ऐसे आप ए डिजाइन डाल सकते हो, आर्ट सलाई बीच में, जे पांच जाली है, जे आर्ट सलाई है, और जे भी आर्ट सलाई है, तो ऐसे ये लेंद पूरी बन जाएगी, अब जैसे हमने बाज्यू का ये बुनेगे, तो बाज्यू के लिए हमारे पास दस नंबर की, नौ नंबर की स्लाई है, दस पे भी बुन सकते हैं, हम थोड़ा नौ बे इसलिए बुन रहे हैं, ये थोड़ा सौफ्ट बने, तो जे भी हम उल्टा ही बुनेगे, ऐसे, जे देखिए, ऐसे उल्टा-उल्टा जो देखिए हमने उल्टी लाइन फिर बोल ली है अब हम जहीं से वापस आ जाएंगे क्योंकि आउनली बाज़ू बुन रहे है तो जहां फिर हम सीधा फंदा स्लिप करेंगे ऐसे थ्रेड अपनी तरफ फिर उल्टा बुनेंगे तो ऐसे हमने उल्टी उल्टी 6 लाइन बनान हमारी जे दो लाइने बनी है इदर भी उल्टा रॉंक साइड पर भी और इदर भी उल्टा ऐसे बनाएंगे दो लाइन फंदों को अभी हमने टच नहीं करना है इनको हमने बैक के साथ बुनना है तो हम पहले जे बना ले जे देखिए फ्रेंड हमने ये बना ली है तीन ला करेंगे और पीछे को करेंगे ऐसे हम इसको बाइंड करेंगे चेन के साथ सफाइसे बाइंड कीजिए ना टाइट ना लूज अगर आप ये बाज्चो पूरी बनाना चाहते हैं तो आप पूरी फुल बाज्चो बनाएगे जितनी आपके बच्चे बाज्चो की लेंड है उतनी बनाके फिर बंद कर दीजिए हमने इतनी ही बनानी है इसलिए हम आपको ये वाला portion पता रहे हैं तो हम ऐसे ही पूरे फंदे bind करतेंगे जो देखिए हमने ये bind कर दिया है अब इस में से हम एग गोला निकाल देंगे ऐसे हम काटेंगे नहीं thread को ऐसे ही bind करतेंगे तो हमारा यह छौल्डर बनके एश रžeड हो गया है अब information, यह वाला छूलडर बाज्जो। बाज्जो रेड्डी है अब हमने क्या करना है हमने जहां आपको बटाया था था हमने वह त्रेड पूरा गोला साथ में है बूल का तो हम जही से आगे बुनना स्टार्ट करेंगे, यह देखिए ये पीस भी हम पूरी एक सलाई बज्जु तक बनाएंगे, फिर बज्जु आगे वैसे ही बुननी स्टार्ट करतेंगे, तो थोड़ा सा लॉंग छोड़ कर इतना जो सलाई में आ जाए ऐसे, जहाँ पर ऐसे, इतना सा छोड़ कर आ आगे आप पूरी स्लाई बना लीजिए जहां से टाइट करके तो यह स्लाई में आ जाएगा थ्रेड काटने की जरूरत नहीं है अगर आप काटना चाहते हैं तो काट भी सकते हैं आप इन 58 फंदों को हम सिंपल बाज्जू तक बुन लेंगे जैके देखिये फ्रेंट यह बाज्यू का बुनने के बाद हमने सीधी स्लाई बना ली और आप छोल्डर के पास पहुँचके हैं तो शोल्डर के पास, अब यह जो शोल्डर के फंदे हैं ना हमारे इतने, अगर आपने थ्रेड में डाले हैं फंदे तो ठीक है, अगर नहीं डाले तो स्लाइपे भी आप बना सकते हैं, जहां भी हमने सेम ऐसे उल्टी उल्टी छेस लईया बनाके बाइंड करना है, तो अब की जाली तक, जहीं देखिए फ्रेंड इसको हम अलग से फिर बनेंगे इन सलाइएं को, जो हमारे एक बैक के फंदे हैं, इस सर्कूलर सलाइपे हम डालेंगे, जह तो डले हुए थे, जो इदर वाले फ्रेंट के थे, इनको भी हम इसी सलाइपे ले लेंगे, चाहे आप एक ले सकते हैं, यह देखिए, यह हमारे फंदे इकठे इसमें हो जाएगे, यह बाजू निकल आएगी, एक बार देख लीजिए, यह हमारी बाजू बनेंगी, और जे फ्रंट के साथ हमारे फंदे अटैच होगे हैं, और इदर वाली बाजू इदर ऐसे आएगी, यह हम अभी बनेंगे, सेम बनेंगे जैसे इदर बनेंगे, तो फ्रंट का पार्ट हम नहीं बनेंगे, तो फिल हाल हम फ्रंट के पार्ट को, जो अगर तो थ्रेड में ड डाले तो कोई बाद नहीं आप ऐसे ही फ्रंट के पीस को ले लीजिए जो सर्कूलर सलाई होती है इसको भी बड़े ध्यान से रखना पड़ता है ऐसे फिर इन फंदों को भी हम इसी में ले लेंगे तो अकठे करके रख देंगे जब इधर बुणेंगे ना वापस आके तो इ फंदे कर लीजिए डवाइट कर लीजिए जे देखिए यह हमारी बाज्जू है और जे फंदे हमारे इसके होगी ठीक है तो ऐसे आपने बनाना है डवाइट करना है नीचे का भाग कैसे बुनना है वो हम इसके बाद आपको बताएंगे जे देखिए फ्रेंट हमने जे वाला पोर्शन बाज्जू का भी भूल लिया है पहले हमने यह सलाई बनाई पूरी फिर बाज्जू बुनी बाज्जू का बॉडर बुना हमने थ्रेट को काटाने इस हाथ में ही फिर इस सलाई को बनाया इस सलाई को बनाने के बाद हमने इ एक पूरी SLAI बनानी है, तभी एए SLAI ब्राबर इसकी front की और back की और front की ब्राबर आएगे, तो जहां भी हम अब SLAI को complete करेंगे, पूरी SLAI बनाएगे, जहां भी हम थोड़ा long thread खोड़ेंगे, जो SLAI में आ जाएगा, और हम सीधी SLAI, बना कर complete कर लेंगे ऐसे ये वाला portion ऐसे स्लाई में जब स्लाई होगी तो आ जाएगा तो ऐसे ये वाला पूरा जहां तक बनाईगा जो देखिए ये स्लाई भी हमने पूरी बना ली तो हमारा पूरा round कलियर हो गया है अब हमने ए ऐसे रखना है पीछे भी हमने फंदे डाले ह हैं स्लाई में और आगे भी जे आगे हैं फंदे जे बाजू रेडी हो जाएगी इदर भी बाजू और अब हमने ए फंदे डाल लिये हैं इसमें सरकूलर में ऐह देखिए ऐसे जुड़ जाएंगे फंदे आपस में ऐसे ही बुनेंगे round में जहां से लेके जहां भी हमने ए फंदे जोग दिये हैं जहां थोड़ी सी हमारी बाद में सलाई होगी इसी में ए थ्रेड भी आ जाएगा और सलाई भी हो जाएगी और जे जो फ्रंट का भाग है और बैक का ट्वंटी सिक्स फंदे ट्वंटी सिक्स फिफ्टी फोर और सिक्स्टी बारा फंदे जी हैं फिफ्टी फोर तब फिफ्टी सिक्स और सिक्स्टी टू इतने फंदे हो जाएंगे हमारे कितने हो जाएंगे बारा फंदे और हैं तो इतने फंदे हैं बैक के हमारे हैं फंदे तो क्योंकि हमारी आगे बटनपटी है इसलिए बटनपटी के फंदे भी इसमें ऐसे आएगी बटनपटी है ना तो इकठे हो जाएंगे ब्राबर आएंगे आगे और पीछे गे तो इतना भागा बनाएगे नीचे का जो portion हमने बनाना है वो हम design डालेंगे वो आपके साथ share कर बना लें इसको इकठा कर लें उसके बाद हम जहीं से slice start करेंगे बनाने जहां छोड़ा था जहीं से अब एक उल्टी slice बनाएंगे और हमारे पूरे फंदे एकठे हो जाएंगे जब हम इस बनाएंगे ना तो कठे हो जाएंगे एक बाद दखादते हैं जिदेखिए जब इ एक फंदा हम एकस्टा जहां पर डालेंगे जो slice के लिए है ऐसे डालके फिर एक फंदा जहां पर एकस्टा जाहिए जब जोड़ेंगे तो हम फिर दो फंदे एकस्टा डालेंगे जिदालने बहुत जरूरी है इस से under जो आर्म होलोता है वहां slice अच्छे से आ जाती है तो ह जहां हमने जॉइंट करना है आपस में तो वहां तक हम पहले सलाई बनाएंगे जो देखिए फ्रेंट इस बाग को हम अब इस से जोड़ेंगे इस वाले पोर्शन से तो जहां हम एक फंदा पहले बढ़ा लेंगे बढ़ा लिया अब हम इसके लिए भी एक फंदा बढ़ाना ह तो जहीं पे बढ़ा लेंगे इस पोर्शन को इसके साथ जोड़ेंगे तो एक फंदा और बढ़ा लेंगे तो हमने दो फंदे बढ़ा लिए एक इदर का एक इदर का और इसको इसके साथ जोइंट करतेंगे आगे हम दो सलाई में भी बना सकते हैं पूरा स्वेटर पूरा आप इसी को हमने बुनते हुए जाना है तो जे देखिये दोनों बाज्द में हमारी देखिए हमने इस स्वेटर नीचे को बना लिया है जहां से जो हमने इस्टार्ट किया था न वो बना कर हमने रैडी कर लिया है बटन पट्टी साथ में बनी है बटन होल भी बन गे हैं देजाइन भी हमने बहुत सुंतर सा डाल दिया है देखिए कितना सुन्दर डिजाइन बनके आया है पूरे में ही डल गया है अब इसकी हम आपको लंबाई बताएंगे कितनी है लेंथ बनकर कितना लगता है क्योंकि एक साल दक के बेबी को आएगा थ्री मन्स से लेके तो जो इसकी लेंथ है वो हम आपको बताने जा रहे है डिजाइन भी बताएंगे हम आपको यह देखिए जहां से अगर स्टार्ट करते हैं तो यह बारा इंच बन जाता है वो छोटा नहीं है बिलकुल बेबी को ठीक आएगा यह देखिए बारा सदे बारा बन जाता है अगर ऐसे हम लेंथ ना पेंगे तो वैसे तो ग्यारा इंच भी बहुत होता है लेकर हमारी यह वाइट लाइन आ रही थी तीचे एक डिजाइन की तो हमने दे दी क्योंकि जब बेबी को उठाते हैं तो स्वेटर उपर को चड़ता है तो कठा हो जाता है इसलिए हमने थोड़ी सी लेंथ अच्छी रखी है तो आप भी ऐसे बना सकते हैं जैसे ही आप फ्रेंट डिजाइन बना लें जैसे डिजाइन बना लें और उसके बाद आपने उल्टी उल्टी जैसे ही डिजाइन बनाएं उल्टी साइट तो हमारी सीधी एक जाएगी न लाइन तो जहां से हमारी इस साइट से हमने थ्रेट लगाया था तो जहां से उल्टी साइट आएगी उल्टी साइट हम पिंक बनाएंगे पूरी और राइट साइड से आके फिर हम यह वाली लाइन पिंक बनाएगे और जो देखिए हमारा बटन हो लास्ट में आया है जो हमने ए बटन रखे हैं यह 2, 4, 6, 8, 10, 11, 11 लाइनों के बाद फिर हमने 2, 4, 6, 8, 10, 11 लाइनों के बाद तो ऐसे फिर 11 लाइनों के बाइस लाइनों के बाद फिर 11 सलाइन के बाद हमारा बटन हो लाया है तो बिलकुल अड़जस्ट हो गया है इसली लैंथ में इसलिए हमने ए वाली लाइन भी डाली के डिजाइन भी अड़जस्ट हो जाए ऐसे आपने length का ध्यान नहीं रखना है कि एक line हमारी ज्यादा बन रही है बच्चे को थोड़ा long भी बन जाए तो कोई बाद नहीं अब फिर हमने कितनी सलाईयां बनाई ये देखिए 2, 4, 6 6 सलाई बनाने के बाद आप हम इसको bind करेंगे इदर से भी देखिए 6 सलाईयां आई है 2, 4, 5 और नीचे वाली 6 उल्टी बनाई थी ना एक इदर भी हमारी उल्टी आगी 4, 2, 4, 6 6 सलाईयां हमारी टोटल होगी अब हमने right side से इसको bind करना है bind कैसे करना है हमने पूरा sweater आगे 9 नमबर पे बनाया है हमने जहां देखा हमें लगा के थोड़ा सा soft होना चाहिए इसलिए हमने 9 नमबर पे बनाया है 10 नमबर से हमने start किया था आगे हमने 9 नमबर लगा दिया आप अपनी बूर के हिसाब से इसको लगाईए अब हमने क्या करना है 2 फंदे लेने है पीछे को सीधा बुना है ऐसे ही बुना फिर इस फंदे को इदर रख लिया फिर पीछे को 2 का एक किया फिर फंदे को इदर रख लिया ऐसे बाइंड करना है हमने और ना ही ज़्यादा टाइट बंद करना है ना ही लूज आपो नौ नमबर की स्राही ले लिजिए उसी से बाइंड कीजिए ऐसे इदर डालिए दो का एक कीजिए पीछे को फिर इदर डालिए फंदे को दो का एक कीजिए पीछे को ऐसे जो देखिए कितनी सुन्दर ये लाइन बनकर आएगी जैसे नीचे से बॉर्डर डाला होता है तीन लाइन ही हमें दिखेंगी तो ऐसे हमने पूरी स्वेटर को बाइंट कर देना है तो जैसे ही फ्रेंड्स हम इस डिजाइन को इस इन फंदों को बाइंट करेंगे उसके बाद हम आपको डिजाइन भी बताएंगे ये देखिए डिजाइन हमने जहां से स्टार्ट किया है पिंक कलर से तो डिजाइन कैसे स्टार्ट किया है और साथ में हमने बटन पट्टी कैस तब भी हमने 6 पंदे बुने और एक सीधा स्लिप किया और रॉंग साइड से इसको बूल लिया तो ऐसे आपने एंड तक बनाना है इधर भी एंड तक बनाना है अच्छा लगता है सुन्दर लगता है क्योंकि साथ साथ बनके पूरी लाइन आ रही है तो जब भी आप बाइं लाते हैं मेन इसके डिजाइन को हमने कैसे डाला है और अब इसमें हम बटन भी लगाएंगे न सुन्दर से मैचिंग बटन लगा लीजिए वाइट लगाईए पिंक लगाईए वो आपकी मर्जी है आपे डिपेंड करता है कौन से लगाने है और जो देखिए हमने कर देंगे डिजाइन को कैसे बनाना है और बटन पट्टी को साथ में भी घूंके जहां पर आके फिर कैसे बनाना है वह हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं जे देखिए फ्रेंट इस डिजाइन को हमने कैसे बनाना है बटन पट्टी को कैसे बनाना है डिजाइन साथ में कैसे स्टार्ट करना है और फिर जब हमें पूरा डिजाइन भूल लेंगे ऐसे पूरी सलाई डिजाइन की तो आगे बटन पट्टी के कैसे फंदे रखने है फि कैसे हम इस डिजाइन को स्टार्ट करेंगे इस डिजाइन को बनाने के लिए हमने फंदे डाल लिए हैं तो हम इतना ही डिजाइन आपको बताएंगे जहां बटन पट्टी से लेके जहां तक और फिर इसके साथ दो फंदे रखेंगे और यह बटन पट्टी लास्ट वाली की दया है तो जैसे हमने बटन पट्टि तो हमारी साथ में चलेगी जब हम उपर से भी बनाते हैं तो मड़ी साहथ में चलेगे लेकर उसके साथ हमने दो फंदे उल्टे रख कार, फिर डिजाइन को स्टार्ट करना है, कैसे, पहले तो हमने एक सिंपल फंदा उतारा, बटन पट्टी बुणी पांच फंदों की, टोटल छे फंदे, एक पांच उल्टे आएंगे, डिजाइन के साथ, एक स्लिप किया, दो उल्टे, दो उल्टे, चार, एक और पांच, तो टोटल होगे, छे फंदे, दो, चार, छे, एक बटन पट्टी है, फ्रेड पीछे किया, पहला फंदा हम स्लिप करते हैं, उसके बार फ्रेड आगे करेंगे, इन साथ फंदों को तो आपने ऐसे हर बार बुनना है, आगे डिजाइन की फर्स्ट स्ल आई है, एक उल्टा, दो उल्टे, सिर्फ दो उल्टे बनाएंगे, आगे हमने पांच फंदों में डिजाइन डालना है, इस फंदे को हम पल्टा लेंगे, जैसे सीधा होता है, इसको पल्टा लेंगे, पल्टा कर हम दो का एक करेंगे, ऐसे, साथ में हम जाली भी डालेंग आगे फंदा है थ्रेड गिया था तो जाली डाल गी दो का एक एक सिंपल फिर दो का एक जब हमने दो का एक चार फंदे फने उल्टे बुंने को डबल करकर जाली डालेंगे ऐसे पहले ही साथ में जाली ढाली है 5 के 5 फंदे बनगे चार फंदे उल्टे 1 2 3 4 5 फंदे उल्टे थ्रेट इसरे ही है फंदा पलटाएंगे 2 का एक करेंगे और जाली भी डल जाएगी ऐसे फंदा बन जाएगा दो का एक, सिंपल बुना, फिर दो का एक, सीधा, थ्रेड आगे और जाली डाल दी, ऐसे, गुमा के, फिर हम दो ही फंदे उल्टे बुनेगे, जैसे आप अपने पूरे प्रजेक्ट में डिजाइन ऐसे डालते जाना है, पांच पे डिजाइन, चार उल्टे, फिर पांच पे फिर थ्रेड अपनी तरफ और पांच, छे फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, एक फंदा हमारा का में, चार, पांच और छे, छे फंदे हमारे उल्टे हो जाएंगे, इसमें, जहां हम पांच फंदे रख लिए हैं बीच में, चार फंदे आएंगे, वहां हम दो का एक कर रॉंग साइड हमने फर्स्ट फंदा हार बार स्लिप करना है सीधा, फित थ्रेड अपनी तरफ और पूरी सलाई हमने उल्टी बनानी है इसमें, जैसे हम बनाते आ रहे हैं, पूरी सलाई, देखिए फिरंड दो सलाई हमारी कंपलीट होगी है, एक सीधी पे डिजाइन डालना उल्टी पूरी बनगी, आब आते हैं इसकी थर्ड सलाई है, थर्ड सलाई सीधी है, फंदा ऐसे ही स्टिच किया, छे फंदे टोटल करने हैं, पांच फंदे उल्टे बने हैं, दो चार पांच, तो टोटल होगे बटर पट्टी के, शिक्स फंदे, सीधे फंदे को स्लिप कर बना है, चेन बनानी है ना साथ में, थ्रेड अपनी तरफ दो फंदे उल्टे, इतने फंदे तो आपने हर बार ऐसे ही स्टिच को जहां डालना है, जैसे दो फंदे उल्टे बने, थ्रेड अपने पास ही रखा, और फिर थ्रेड पीछे किया, इस स्लाई, थर्ड सलाई में इसको सीधा बन लिया, जाली वाले फंदे को, अब तीन फंदों का एक करना है, तो उससे पहले हम थ्रेड आगे करके जाली डालेंगे, इस थ्रेड फंदे को गुमाएंगे, और पीछे को तीन का एक करेंगे, फिर हम थ्रेड आगे करेंगे, इस फंदे को सिंपल बनेंगे फिर thread आगे करेंगे और चार फंदे जो हमारे बीच में हर बार आते हैं उन चार फंदों को हम ऐसे बुन लेंगे यह देखिए चार फंदे बुन लिए आगे फिर simple सीधा फंदा बुनेंगे कोई जाली नहीं डाली इस जाली के उपर जाली डालनी है तीन फंदों का एक करना है thread आगे करेंगे इसको फंदे को पलटा के तीन फंदों का पीछे को एक करेंगे फिर जाली डालनेंगे साथ में ही thread आगे करेंगे और इसको सीधा बुनेंगे जाली भी डल जाएगी फंदा भी बुना जाएगा थ्रेड अपने अग्गे अब फिर बटन पट्टी आगी है बटन पट्टी ए भंदे हर बार ऐसे ही पुनने है दो उल्टे थ्रेड पीछे स्लिप किया थ्रेड अपनी तरफ छे फंदे उल्टे एक दो तीन चार पांच छे ऐसे डिजाइन आएगा अब आते हैं रॉंक में तो हमारी चार स्लाई होगी अब पांच वी स्लाई में है पांच वी हम सीधी ऐसे ही बोनेंगे और पूरे फंदे उल्टे बोनेंगे हर बार उल्टी स्लाई पूरी उल्टी आएगी जो देखिए फ्रेंड हमने पांच वी स्लाई भी बना ली है डिजाइन हमारा बन गय बटनप्ट्टी अब हमने क्या करना है पूरी स्लाइल हमने सीधी बनानी है, कोई design नहीं डालना है, इस design को ऐसे पूरी श्राइब, जो बठन पक्ती है, वो same बनानी है, design के उपर हमने सीधी बनानी है, ये देखिए, ये जो बठन पक्ती है, और दशीत विप किया, और 5 पंदे उल्टे बने, thread पीछे किया, इसको slip किया thread अपनी तरफ जब इसको slip करना है ना साथ में ही हमने सीधी स्लाई बनानी शुरू कर देनी है इसके बटन पट्टी के साथ पूरी स्लाई सीधी आएगी ऐसे तो हम पूरी स्लाई सीधी बना कर ही आपको दिखा देते हैं ऐसे बटन पट्टी बुनने के बाद आगे की स्लाई पूरी सीधी आगे फिर बटन पट्टी आएगी वो भी हम उल्टी बटन पट्टी ही बुने ऐसे इतने फंदे बुने ये slip किया एक फंदा हमने उसके बाद पूरी स्लाई हमने सीधी बना दी आगे फिर बटन पट्टी है फंदे को slip किया thread अपनी तरफ किया और 6 फंदे उल्टे अब आते हैं इसका जो white color लगाना है इसके उपर हमने जो देखिए white भी बुना है तो white को कैसे बुना है जो देखिए बटन पट्टी के साथ हमने thread लगाया है wrong side से जे wrong side है wrong side से हम thread लगाते हैं जे लगाया है ना अपने thread इसको साथ में cover करना पड़ता है अब wrong side से हम white thread लगाएंगे 6 लाई बुनने के बार तो हम जो first फंदा है ना जाली का उसको slip कर लेंगे सीधा और अपनी तरफ ले आएंगे अब हम white color लगाएंगे ऐसे तो white color से हम पूरी सलाई उल्टी बुनेंगे इसमें कोई भी फंदा सीधा नहीं बुनना है पूरे फंदे हम ऐसे उल्टे बुनेंगे तो white की हमारी ये first सलाई है जो देखिए जब हमने white की पूरी सलाई सीधी बनाई तो इदर हमें राइट साइड में हमें बिलकुल perfect फंदे आएंगे हमने क्या करना है इसको सीधा slip करना है thread अपनी तरफ 6 फंदे उल्टे बुनने है एक, दो, तीन, चार, पाँच टोटल 6 होगे एक slip किया हुआ दो, चार, छे, उल्टे फंदे आगे thread पीछे, इसको फिर slip करना है आगे हमने वो ही design डालना है जो डला हुआ है design तो हम क्या करेंगे thread अपनी तरफ करेंगे slip करने के बाद फंदा एक उल्टा, दो, उल्टे जैसे ही दो, उल्टे फंदे बनाएंगे आगे हमने उसी पे design को बनाना है जहां पहले बनाया था जैसे first slide बनाई थी तो, ऐसे दो का एक फिर simple बना फिर दो का एक किया, और साथ में ही जाली डाल दी तो, ऐसे हमने इन पाँच फंदों को बनना है आगे हमने चार फंदे उल्टे बनाने है ऐसे चार फंदे उल्टे बनाए पाँच फंदों में फिर design डालना है सेम, बीच वाला simple आना चाहिए फंदा सीधा तो, हम जहां दो का एक करेंगे एक simple बनेंगे फिर दो का एक करेंगे फिर जाली डाल लेंगे ऐसे और दो फंदे उल्टे बनेंगे लास्ट में आके त्रेड पीछे इसको slip करेंगे बाकी फंदे उल्टे बनेंगे क्योंके हमारा जहां डेजाइन बटन पट्टी का स्टार्ट हो गया तो अब हम पूरे फंदे पिंक वाला भी उल्टा ही बनेंगे ऐसे इसको थोड़ा टाइट कर लेंगे तो हमारी ये सेकंड स्लाई बन गी वाइट कलर से डिजाइन भी बन गया अब आते हैं इसकी थर्ड स्लाई में थर्ड स्लाई वाइट कलर में जो हम बना रहे हैं वो पूरी उल्टी आएगी ऐसे पूरी की पूरी जो देखिए अब आते हैं इसकी फोर्ड स्लाई में पहले हम बटन पट्टी के फंदे बनेंगे छे सिक्स फंदे इसको स्लिप करेंगे आगे फिर डिजाइन वो ही बनाएंगे जो नीचे पिंक का बनाया था थ्रेड पीछे जाली आला फंदा सीधा थ्रेड अपणी तरफ जाली डालके तीन फंदे पीछे को एक करेंगे जाली डालेंगे एक फंदा सिंपल सीधा बनेंगे चार फंदे उल्टे बनेंगे बाकी डिजाइन फिर वैसे ही बनाएंगे एक दो का एकिया एक सीधा जाली डाली एक सीधा और दो उल्टे दो उल्टे के बाद हम फिर बटन पट्टी बनाएंगे सिंपल स्लिप करेंगे अथ्रेड डागे 6 फंदे उल्टे ऐसे ऐसे बनाएंगे तो हमारी 5 लाई वाइट की कंप्लीट होगी अब आते हैं 6 लाई में 6 लाई हम पूरी उल्टी ही बनाएंगे ऐसे उल्टी बनाते हुए कंप्लीट करेंगे हाँ जे हमारी 5 लाई थी हमने पहले उल्टी बनाई फिर डिजाइन डाला ए वाली लाईन 2 फिर उल्टी आई 3 फिर उल्टी आई 4 सीधी बे डिजाइन डाला ना चौती बे जे आई 5 लाई अब आती है 6 लाई 6 लाई हम पूरी सीधी बनाएंगे क्योंके जहां हमारा थ्रेट है जहां से हम फिर कलर उपर वाला लगाएंगे जैसे इसमें हमने बनाया है तीन तीन लाईने आई है ना उल्टी की तो ये वाला एक सीधी स्लाई उल्टी पूरी आएगी और रॉंक साइड से हम डिजाइन को लगाएंगे थ्रेड को तो जे देखिए बाकी फंदे हम सीधे बुनेंगे जहां तक आगे बटन पट्टी को फिर सेम बुनेंगे जे देखिए आगे बटन पट्टी है बटन पट्टी स्लिप करेंगे और छे फंदे उल्टे बुनेंगे ऐसे तीन लाईने जे होगी डिजाइन की छे सलाई तीन लाइने जे छे सलाई आब आते हैं इसकी रॉंक साइड में रॉंक साइड पे अब हम थ्रेड चेंज करेंगे तो थ्रेड को ऐसी सीधा स्लिप करेंगे वाइट को अब थ्रेड लगाएंगे पिंक तो पिंक से हम पूरी सलाई उल्टी बुनेंगे ऐसे देखिए ऐसे ही इन 6-6 स्लाइयों को आपने रिपीट करते जाना है अब पिंक कलर से फिर डिजाइन स्टार्ट होगा शेल टेक सिंपल और ऐसे ही हम पूरी स्लाइया ऐसे बुनते जाएंगे और अगया के कलर लगाते जाएंगे और यह देखिए सेम डिजाइन बनना स् आ गया होगा और आप इस स्वेटर पर ऐसे ही माँ पूरा डिजाइन बना लेंगे और इसकी लेंथ जितनी आपके बेबी के लिए चाहिए उतनी आप बना लेंगे जैसे हमने बाइंड किया है बाइंड करके ज吃 विल्कुल और न ही इसकी लेंथ और हरी है बाज़ों की और इसको फिनिशिंग से वो आपको हम अभी दखाते हैं पहले आप डिजाइन बना लिए पूरा और फिर इसको बाइंड भी कर दीजिए बाइंड करने के बाद आपको पता चल जाए इसे देखिए फ्रेंड बंड करें बहुत सुन्दर लग रही है जहां से हम हमने थोड़ी सी जो सलाई थी वो कर दी है इदर भी कर दी है यह लाइने हमने आपस में जोड़ दी है और यह स्वेटर बनके रेडी होगी है स्वेटर के बटर हमने लगा दिये हैं और अगर आपको जे अच्छी लगी हो हमें लाइक करें और सब्सक्राइब जूर करें फ जसी निटिंग फॉर बेबी चैनल है ना तो इसको आप ली पहले सब्सक्राइब कीजिए फिर जो बेल है ना उसके बटन को प्रेस कीजिए तो जितने भी आगे हम स्वेटर बनाएंगे उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगे आपके पास सब स्वेटर, कैप, सौक्स सब मिल जाएंगे यह बेबी का ही चैनल है बच्चों के लिए हम इसमें परजेक्ट बनाते हैं तो जिए देखिए बढ़के बहुत सुन्दर लग रही है आप अपने बच्चों के लिए बड़ी सुन्दर सी प्यारी सी स्वेटर बनाएंगे और हमारे साथ अपने व्यू शेयर कीजिए कि आपको कैसा लगा अगर आपको अच्छा लगा हो तो हमें सब्सक्राइब कर ल झाल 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